हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल dj vlog में। मैं हूं शुभ दोस्तों और आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूं यहाँ पे बहुत ही खास इंफॉर्मेशन वीडियो। बेसिकली दोस्तों, आप जब speaker परचेज करने जाते हैं या मार्केट में या फिर ऑनलाइन या फिर कैसे भी आप speaker मंगा तो लेते हैं, लेकिन क्या आपने सोचा है कि एक सही speaker लेने का तरीका क्या है, आपके लिए कौन सा speaker बेहतर रहेगा, किस क्वालिटी का speaker बेहतर रहेगा? क्या आपने कभी speaker के स्पेसिफिकेशंस को देखा है कि ये स्पेसिफिकेशंस होती क्या है और किस काम में आती है और हमें इस स्पेसिफिकेशंस को देख के क्या पता लगता है? तो यहाँ पे वो डिटेल्स मैं आपको आज इस वीडियो में देने वाला हूँ। बहुत सारी डिटेल्स हैं जो कि इस वीडियो में आपको आज मैं बता दूं और आज आपने ये पूरी वीडियो देख ली तो यकीन मानिए कि आप एक speaker लेने में बिल्कुल परफेक्ट आदमी हो जाएंगे और अपने लिए एक परफेक्ट speaker ले सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, इस चैनल को जो सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलते हैं वीडियो की तरफ, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे मैं इस वीडियो में किन किन टॉपिक पे बात करने वाला हूँ, वो कौन कौन से पॉइंट्स है जो कि आपको समझना बिल्कुल से बिल्कुल ज़रूरी है और यहाँ पे आपके काम के हैं बिल्कुल वो पॉइंट्स। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं क्लियर करने वाला हूँ यहाँ पे R M S power and A S power, इसके बारे में हम जानेंगे कौन सा बेहतर होता है, इन दोनों को कैसे निकालें और यहाँ पे कैसे पहचाने। यही मैं बात करूंगा xmax की बात। तो यहाँ पे xmax किस काम में आता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे बी एल और टी एम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ये क्वालिटी पहचानता है कि speaker क्वालिटी कैसी होने वाली है। यहाँ पे वास, यहाँ पे वास क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। फिर आ जाता है एफ एस, फिर एम एम एस और यहाँ पे फिर लास्ट में आता है हमारा आर ई। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हम करने वाले हैं बात यहाँ पे RMS और AES को यहाँ पे हम कैसे पहचाने। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम जान लेते हैं इनकी जो फुल फॉर्म है वो हमें क्या देखने को मिलती है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ RMS की तो यहाँ पे रूट मीन स्क्वायर इसकी ये फुल फॉर्म है। यही अगर मैं बात करूँ यहाँ पे हमारे AES की फुल फॉर्म तो यहाँ पे आ जाता है ऑडियो इंजीनियर सोसाइटी। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों की फुल फॉर्म मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं यहाँ पे हम इसको कैसे पहचानें और ये कैसे टेस्ट होते हैं। यानी जो एक कोई भी एक speaker होता है अगर हम इसको RMS से देखना चाहें तो ये दिमाग में आ जाना चाहिए कितने घंटे टेस्ट हुआ है। अगर हम AES की नज़र से देखें तो यहाँ पे ये दिमाग में आ जाना चाहिए कि कितने घंटे टेस्ट हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे RMS की। तो दोस्तों यहाँ पे जो RMS power वाले जो स्पीकर्स होते हैं जिसके पीछे या फिर आपको जो स्पेसिफिकेशंस लिस्ट होती है उसके अंदर आप RMS देखेंगे तो यहाँ पे जो पावर होती है वो वहाँ पे आठ घंटे की पावर लिखी जाती है। यानी उस speaker को कंटिन्यू उसके पीक यानी रेड पीक पे उसको बजाया जाता है यहाँ पे आठ घंटे तक। अगर वो सक्सेस हो जाता है तो then वो RMS power उसके साथ आ जाती है। और दोस्तों यहीं अगर मैं AES power की बात करूं तो यहाँ पे इसको चार स्टैंडर्ड में टेस्ट किया जाता है यहाँ पे, लेकिन कंपनी जो ज़्यादातर होती है वो ज़्यादा शो नहीं करती कि कौन से स्टैंडर्ड पे ये टेस्ट किया गया है। तो यहाँ पे जो चार स्टैंडर्ड है, सबसे पहले जो स्टैंडर्ड है वो है दोस्तों यहाँ पे दो घंटा, और दूसरा जो स्टैंडर्ड है वो है यहाँ पे चार घंटे, और यहाँ पे छः और फिर आठ घंटे में इसको टेस्ट किया जाता है। यानी मान लीजिए बिल्कुल जो रेड पीक होता है उस पर इसको बजाया जाता है। अगर ये दो घंटे तक टिकता है, यानी दो घंटे के बाद अगर ये उड़ जाता है, यहाँ पे अगर speaker कट जाता है, वॉइस कॉल खत्म हो जाती है, जल जाती है, तो उसको जो दो घंटे की जो पावर होती है वही लिख के आपको दे दी जाती है aes के अंदर। मान लीजिए अगर वो चार घंटे भी चला तो यहाँ पे आपको चार घंटे तक इसको दे दी जाती है कि यहाँ पे ये चार घंटे के अंदर ये टेस्ट कर गए, ये है aes power, तो ऐसा पहचाना जाता है। मान लीजिए, चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, आपको अभी I think समझ में नहीं आएगा। मान लीजिए मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि यहाँ पे यहाँ पे दो रेसर हैं, यहाँ पे जैसे दौड़ लगाते हैं उस टाइप के दो रेसर हैं हमारे पास। तो मान लीजिए पहला रेसर और यहाँ पे दूसरा रेसर। पहला रेसर को हम रख लेते हैं यहाँ पे कछुए की चाल चल रहा है, दूसरा रेसर हमारा चल रहा है यहाँ पे खरगोश की चाल चल रहा है। खरगोश जाहिर सी बात है तेज भागेगा, लेकिन वो हाँफ जाएगा, कहीं ना कहीं जाके वो एक पॉइंट पे हाँफ जाएगा। यानी मान लीजिए वो जो खरगोश है वो हमारा aes power है, यहाँ पे जो rms power है वो है हमारा कछुआ। वो चल तो रहा है धीरे धीरे, लेकिन पावर कंजप्शन भी उतनी कर रहा है, पावर भी उतनी ही इकट्ठा कर रहा है। तो यानी वो धीरे चल रहा है, जितनी उसकी पावर खर्चनी थी उतनी पावर खर्च रहा है। अपना जो एरिया है, यानी जो उसका जो जहां पे वो भाग रहा है, वो जो जमीन है वो कवर भी कर रहा है, लेकिन वो आराम से कर रहा है, यहाँ पे स्टेबल है हर चीज में। यही जो हमारा खरगोश है, यहाँ पे जो दूसरा रेसर है हमारा वो बहुत ही तेज भाग रहा है, लेकिन वो पावर कंजप्शन अपनी पूरी कर रहा है, यहाँ पे अपनी पीक क्षमता यानी लास्ट जो क्षमता होती है उस पर वो भाग रहा है, तो कहीं ना कहीं जाके वो रुक जाएगा। तो ऐसे ही होता है यहाँ पे दोस्तों aes aes और rms power. यहाँ पे हमारा aes, यहाँ पे हमारा जो खरगोश है वो हो गया, और जो rms power है वो हमारा यहाँ पे कछुआ हो गया। तो इस टाइप के दोस्तों आपको I think आप समझ में आएगा ये एग्जाम्पल को सुन के। यही अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आ, इसको अगर सिंपल वे में अगर आपको rms power निकालनी हो aes से, तो दोस्तों मान लीजिए आपको यहाँ पे दे रखा है एक हज़ार वाट aes power लिख के दे दिया है पंद्रह इंची के अंदर। अब आपको इसकी जो है वो आपको rms power निकालनी है, यानी aes power तो आपको शो कर रखी है, लेकिन rms power आपको नहीं दिखा रही है, कहीं पे भी मेंशन नहीं कर रखा। तो सिंपली दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो aes power होगी उसमें से आप तीस परसेंट यानी परसेंट तीस नहीं, यहाँ पे तीस परसेंट आपको माइनस कर देना है। यानी तीस परसेंट जैसे ही आप माइनस करेंगे उसमें से आपका जो तीस परसेंट होगा वो यहाँ पे निकल जाएगा, और जो बाकी बचा हुआ होगा यहाँ पे जो सत्तर परसेंट होगा वो आपकी यहाँ पे rms power कहलाती है, अगर aes power किसी भी speaker में मेंशन कर रखा है। तो दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट आता है वो आता है यहाँ पे xmax, यानी इसकी जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो अगर मैं बताने की कोशिश करूँ इंक्लूजन मैथमेटिकली, यानी पे इंक्लूजन मैथमेटिकली इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, तो यहाँ पे xmax का मतलब ये है कि जो पेपर कोन होता है, यहाँ पे जो speaker का कोन होता है वो कितना अप एंड डाउन जा सकता है। और यहाँ पे अगर ये आपने देखा तो आपको इस तरीके से अंदाजा हो जाएगा कि क्वालिटी कैसी है इस speaker के, यहाँ पे जो हमें speaker मिल रहा है वो किस एवरेज में आ रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बारह इंची के अंदर, पंद्रह इंची के अंदर और अठारह इंची के अंदर आपको कितना जो है वो एम एम, यानी एम एम के अंदर इसको हम नापते हैं कि कितना एम एम ऊपर जाएगा कौन या फिर नीचे आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे बारह इंची के स्पीकर्स के अंदर ये जो कोन होता है वो कितना ऊपर जा सकता है, कितना नीचे जा सकता है, जो कि इसको हम नापते हैं मैथमेटिकली। तो यहाँ पे पाँच से छः एम एम जो होता है वो गुड एवरेज होता है, यहाँ पे अच्छा कहलाया जाता है कि यहाँ पे जो speaker होगा वो अच्छी क्वालिटी का होगा वहाँ पे। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। जैसे कि आप देखते होंगे prv के स्पीकर हो गए, यहाँ पे अगर rcf के हो गए, b and c के होंगे, यहाँ पे अगर बड़ी बड़ी जो कंपनी है अगर उनके speaker के स्पेसिफिकेशंस देखेंगे तो यहाँ पे आपको शो भी रहता है कि यहाँ पे xmax कितना है। और मान लीजिए यहाँ पे बारह इंची का तो मैंने आपको बता दिया कि पाँच से छः एम एम की जो होती है वो कोन की यहाँ पे मूवमेंट होती है एम एम में। और यहीं अगर मैं पंद्रह इंची की बताऊँ, यहाँ पे जो अच्छी क्वालिटी के स्पीकर्स होते हैं वो आपको छः से नौ एम एम की आपको जो मूवमेंट है वो आपको देते हैं इन एम एम में। और यहीं अगर मैं अठारह इंची में बात करूँ तो यहाँ पे नौ से ऊपर यानी नौ से स्टार्ट करके उसके ऊपर कितना भी जा सकता है, डिपेंड्स ऑन कि वो क्वालिटी कैसा है, यहाँ पे मटेरियल किस टाइप का यूज़ करा गया है और वो speaker किस क्वालिटी का बनाया है और किस पर्पस से बनाया गया है। तो यहाँ पे ये xmax उस पर डिपेंड भी करता है। तो दोस्तों I think आपको आएगा समझ में ये xmax क्या है, speaker की जो कोन होती है उसको मूवमेंट को जानता है, यहाँ पे कितना मूवमेंट हो रहा है, कितने एम एम में मूवमेंट हो सकता है उस कोन में। अब चलते हैं यहाँ पे हमारे दूसरे टॉपिक को भी देख लेते हैं। और दोस्तों यही अगर मैं बात करूँ बी एल और टी एम के, दोस्तों यहाँ पे ये दर्शाता है कि मैग्नेट की जो पावर है वो यहाँ पे किस टाइप की यूज करी गई है। तो मान लीजिए यहाँ पे आपके पास पांच नंबर है दोस्तों, तो ये पांच नंबर आपको याद कर लेने हैं। यहाँ पे अगर आप speaker लेने जाते हैं तो सबसे पहले जो नंबर आता है वो होता है दस, बारह, पंद्रह, बीस और इकतीस, यानी थर्टी वन जो लास्ट होती है ये मैग्नेट की जो पावर कहलाते हैं हम इसे बी एल में अगर हम लास्ट में देखें तो थर्टी वन हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों यहीं अगर मैं बात करूं टेन का जो होता है यहाँ पे जो दस नंबर वाला जो अगर आप मैग्नेट देखेंगे, अगर आप बी एल में नापते हैं यानी बी एल फैक्टर में अगर आप नापते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे शो भी हो रहा होगा कि यहाँ पे prv का speaker हो गया या फिर rcf का speaker हो गया या फिर b and c का speaker हो गया, या फिर मान लीजिए आप यहाँ पे p audio के speaker में भी हमें कहीं ना कहीं देखने को मिल जाता है कि बी एल हमें कितना शो दे रखा है। तो यहाँ पे ये दर्शाता है कि दोस्तों आ, ये speaker कौन सी क्वालिटी में आ रहा है। तो आपके पास शो तो मैंने आपको जैसे कि दिखाया है कि दस जो होता है वो थोड़ा सा लो क्वालिटी का मैग्नेट यहाँ पे लो पावर में यूज करा जाता है, लो स्पीकर्स के अंदर यूज करा जाता है जो कि छोटे स्पीकर्स होते हैं। यही अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे बारह यानी बारह का अगर बी एल है उसमें बी एल फैक्टर आपको अगर बारह दे रखा है तो यहाँ पे मान लीजिए कि वो बारह इंची है या फिर लो एवरेज जो स्पीकर्स होते हैं, मिड स्पीकर्स जो होते हैं, मिड क्वालिटी के जो स्पीकर्स होते हैं उनके अंदर यूज करा जाता है। यहीं अगर हम मान लेते हैं अगर उसके अंदर बी एल पंद्रह तक दे रखा है, यहाँ पे पंद्रह का अगर नंबर आपको दर्शाता है या फिर उससे ऊपर का थोड़ा सा भी पंद्रह से बीस के बीच में अगर आपको दर्शाता है तो वो यहाँ पे पावरफुल speaker कराया जाता है, यहाँ पे पावरफुल होता है काफ़ी मैग्नेट। यहीं अगर हम ट्वेंटी को देखें तो यहाँ पे फॉर बेस्ट यानी बेस्ट भी कहलाया जाता है यहाँ पे, और मतलब बेस्ट क्वालिटी का यानी गुड क्वालिटी का हम कह सकते हैं। और यहीं अगर हम थर्टी वन यानी ट्वेंटी से ऊपर के जो भी नंबर होगा थर्टी वन तक वो बेस्ट यानी वेरी गुड में आ जाता है, वेरी गुड की कैटेगरी में आ जाता है। तो इस नंबर से आप जान सकते हैं दोस्तों। बाकी मैं इसके बारे में ज़्यादा आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि आप यहाँ पे हो जाएंगे कंफ्यूज। चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक को भी देख लेते हैं और वो आता है यहाँ पे दोस्तों वास। तो ये वास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है यहाँ पे दोस्तों। जो वास होता है वो बेसिकली दर्शाता है यहाँ पे अगर किसी भी speaker के स्पेसिफिकेशंस में लिखा है वास, यानी अगर हम इसकी फुल फॉर्म को भी देखें तो यहाँ पे जो वास होता है वो आता है इक्विवेलेंट वॉल्यूम। यहाँ पे इक्विवेलेंट वॉल्यूम का मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये लिखा होता है दोस्तों लीटर के अंदर। यानी अगर आप p audio के speaker देख लीजिए, prv के स्पीकर्स देख लीजिए, चाहे वो rcf का हो चाहे वो b&c का हो, यहाँ पे अगर आप स्पेसिफिकेशंस देखेंगे किसी भी speaker की अगर प्रॉपर आपको मिलती है तो यहाँ पे जो वास होता है वो दोस्तों होता है यहाँ पे बेसिकली कैबिनेट के लिए। तो यहाँ पे कैबिनेट आपको उस speaker के लिए कौन सा चूज करना है वो लीटर के अंदर लिखा होता है। जैसे मान लीजिए आप फ्रिज लेते हैं तो यहाँ पे कितने लीटर का फ्रिज है उसके हिसाब से आपको पता लग जाता है, माइंड में आ जाता है कि कितने लीटर का है। अगर वो अस्सी लीटर का है, नब्बे लीटर का है, एक सौ बीस लीटर का है, तो वो आपके दिमाग में आ जाता है कि ये कितने लीटर का है, कितना बड़ा हुआ है, कितना स्टोरेज हमें प्रोवाइड कर सकता है। ऐसी बैग हो गया, फिर लगेज हो गया, वो कितने लीटर का होता है। तो ऐसे ही यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर भी देखा जाता है कि ये कितने लीटर की हमें कैबिनेट इसके साथ, इस speaker के साथ हमें लगानी पड़ेगी। तो ये लीटर के अंदर लिखा होता है दोस्तों। तो अब जो आपको कैबिनेट बनानी है तो यहाँ पे अगर आप सिंगल speaker यूज करते हैं तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे prv का speaker है, इसके अंदर लिखा हुआ है वास इक्यानवे पॉइंट उन्नीस लीटर। तो दोस्तों एक speaker के लिए इसके अंदर आपको जो कैबिनेट लगानी होगी वो इतने लीटर की होनी चाहिए, तो ये जो speaker हो वो बेहतर परफॉर्मेंस करेगा। और यहीं अगर आप दो लेते हैं तो उसको डबल कर दीजिए, तो यहाँ पे ये दो के लायक यहाँ पे speaker जो होगा उसकी कैबिनेट यहाँ पे बन जाएगी। अब चलते हैं यहाँ पे दूसरा जो हम लेते हैं वो लेते हैं यहाँ पे एफ एस। तो दोस्तों यहाँ पे जो एफ एस होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए। यहाँ पे अगर आप क्रॉसओवर यूज़ करते हैं तो आपको ये जानना ज़रूरी है कि एफ एस जो होता है हमारे speaker का वो कितना है। अगर हम इसको नहीं जानेंगे तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि यहाँ पे आपका जो speaker होगा वो डिस्ट्रॉय होने के चांसेस बहुत रहते होंगे। अगर आप क्रॉसओवर लगाते होंगे तो आपके speaker जाहिर सी बात है उड़ते उड़ते होंगे। तो अगर आप एफ एस आप जान लेंगे तो यहाँ पे आपके चांसेस है कि आपके speaker नहीं उड़ेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जो एफ एस होता है वो होता है फ्री एयर रिसोनेंसेस, यहाँ पे इसकी जो फुल फॉर्म है। तो दोस्तों यहाँ पे जो एफ एस होता है वो होता है यहाँ पे लो फ्रिक्वेंसी, यानी कितना लो फ्रिक्वेंसी ये speaker झेल सकता है। एग्जांपल में prv का speaker का अगर आपको दिखाऊं, पंद्रह डब्ल्यू छह सौ का मॉडल है ये, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे तिरेपन पॉइंट छह हर्ट्ज। तो इससे आप पाँच यानी पाँच नंबर बढ़ा दीजिए, उसके नीचे आप इससे लो फ्रिक्वेंसी वाला जो सिग्नल होगा या फिर आउटपुट होगा उस speaker को मत दीजिए। अगर आप उससे नीचे का अगर सिग्नल या फिर आप इसको आउटपुट देते हैं तो यहाँ पे ये speaker डैमेज हो सकता है। तो ये शो कराता है कि यहाँ पे ये कितना लो फ्रिक्वेंसी पे काम करेगा। एक्चुअल जो लो फ्रिक्वेंसी होती है वो इस पर शो करी जाती है। तो यही आपको एफ एस भी पता लग गया। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे हम एम एम एस। तो दोस्तों ये दर्शाता है कि जो पेपर कोन है यहाँ पे वो कितने ग्राम यानी कितने वजन का पेपर कोन लगा रखा है। मान लीजिए यहाँ पे rcf का ले लीजिए या फिर आप यहाँ पे देख लीजिए, आप बी एन सी का speaker ले लीजिए, उसके अंदर आपको एम एम एस यहाँ पे जरूर शो हो रहा होगा कि वो कितने ग्राम का कोन यहाँ पे हमको लगा के दे रखा है। तो उस चीज़ से भी यहाँ पे पता लग जाता है कि कोन की क्वालिटी कैसी है और यहाँ पे किस टाइप का कोन हमें लगा के दे रखा है, कितना वजन है उसके अंदर, वो सारी सारी एम एम एस से हमें पता लगती है। यानी इसकी जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो है मैकेनिकल मास। यही दोस्तों हम डी सी रेसिस्टेंस, दोस्तों ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है डी सी रेसिस्टेंस। इसका मतलब जो होता है वो दोस्तों होता है ओम, यानी कितने ओम का speaker है एक्चुअल में। यहाँ पे आप तो सोचते होंगे कि हर speaker जो है वो आठ ओमिंग का ही होता है, लेकिन नहीं दोस्तों, यहाँ पे जब आप इसे कनेक्शन करते हैं और यहाँ पे जब आप एम्पलीफायर इसके लगाते हैं तो ये कितने ओम्स पे काम कर रहा है वो दर्शाता है कि एक्चुअल में जो speaker का ओम है वो कितना ओम है और जो आपका एम्पलीफायर है वो कितने ओम्स पे वो आप जो पावर है वो दे रहा है। तो दोस्तों जो ओम्स होता है यहाँ पे जो एक्चुअल ओम होता है वो डी सी से ही पता लगता है। अगर आप देखेंगे तो मैं आपको डी सी की जो फुल फॉर्म है वो मैं आपको बता दूं तो डी सी रेसिस्टेंस कहते हैं हम इसे, शॉर्ट फॉर्म हम आर ई में इसको लेके आते हैं, यानी आर ई आप इसको जान सकते हैं। तो ये आपको दर्शाता है कि ये एक्चुअल ये speaker कितने ओम्स का हमें देखने को मिलता है। तो ये जैसे कि मान लीजिए prv का speaker हो गया या फिर rcf के speaker हो गया, या फिर b n c का speaker हो गया, या फिर कोई भी और ब्रांड लेते हैं तो यहाँ पे आपको जो होगी वो आर ई लिखा होगा यहाँ पे डी सी रेसिस्टेंस के फुल फॉर्म में। तो इस चीज़ से आप जान सकते हैं इस speaker की जो एक्चुअल ओम है वो हमें कितनी देखने को मिलती है। तो दोस्तों बस यही थी वो सारी की सारी डिटेल्स और यहाँ पे I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, कुछ काम का लगा होगा यहाँ पे। अब I think आप ले पाएंगे यहाँ पे बेहतर speaker इस वीडियो को देख के। बाकी दोस्तों ये जितना मुझे पता था मैंने कोशिश करी आप सभी को बताने की। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। I hope आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मैं आपके लिए और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो जो रहने वाली है वो रहने वाली है कि एम्पलीफायर का हम पावर रेटिंग कैसे पहचानें, बिना पावर रेटिंग लिखे हुए, बिना कंपनी से पूछे हुए एक्चुअल में जो पावर है वो हम कैसे पहचानें। तो वीडियो अगर वो चाहिए तो इस वीडियो को अभी ज़रूर ज़रूर लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस वीडियो को। अगर ये वीडियो अच्छा व्यूज़ लेके आती है, यहाँ पे अच्छे लाइक आप देते हैं तो मैं वो वीडियो भी ले आऊँगा। और बाकी दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके ही जाना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।